अरविंद केजरी वाल को आपता पूनावाला का रिस्तेदार बता देने के बाद भी आम आदमी पार्टी को आतंकियों का हमदर्द बता देने के बाद भी लव जिहाद का सांपरदाइक सिगूफा छोड़ने के बाद भी दिल्ली के कस्मीर बन जाने का डर दिखाने के बाद भी ब्रामण खत्रे में है का रागल आपने के बाद भी भाजपा के अर्मानों पर जाड़ू फिर गई सुधीर चौधरी की नाराजगी के बावजूद अमन चोपड़ा की अस्फल कोशिसों के बावजूद नाविका कुमार की नौटंकी के बावजूद भाजपा MCD में हार गई पंदरा साल से चल रही थी MCD में सत्ता एक जटके में चली गई आखिरकार चली गई इसके बाद भी अगर किया जा रहा है दावा कि मेयर तो भाजपा का ही बना कर दिखाएंगे तो सवाल पूछना चाहिए भाजपा नेताओं से पारसदों को पैसे से खरी देंगे या मुकदमे से डराएंगे घर में नजर बंद करेंगे या रिसॉर्ट लेकर जाएंगे विधान सभा में 8 सीटों पर सिमट गई थी जो पार्टी अब 100 से जादा पारसद लेकर आई है क्या यही कहकर आपस में मन बहलाएंगे एक दूसरे की पीट थप थपाएंगे नमस्कार मैं समर राज बोलता है हिंदुस्तान में आपका स्वागत है वैसे तो नगर निगम चुनावों को विधान सभा और लोग सभा चुनाव की तरह राजनैतिक सत्ता से जोड़कर नहीं देखा जाता है मगर सहरों में होने वाले विकास कारियों की अधिकतर जिम्मेदारी इसी की होती है और जब मुंबई और दिल्ली जैसे महानगरों में निगम का चुनाव होता है तो जमकर जो राजमाईस होती है हजारों करोड के बजट का फैक्टर तो होता ही है साथ ही राजनैतिक ताकत की भी आजमाईस होती है ऐसे में MCD चुनाव की तारीखों का एलान ही नहीं किया जा रहा था मानो चुनाव आयोग भाजबा का साथ निभा रहा था गुजरात में आम आदमी पार्टी ना जाने क्या ऐसा कर रही थी कि अचानक घोशना कर दी गई कि विधान सभा चुनाव के साथ ही MCD का चुनाव होगा नए राज में एंट्री और पुराने किले पर विक्ट्री के बीच में फंसी इस पार्टी के बारे में अटकले लगाई जा रही थी कि दोनों हाथ में लड़ू लेने के चक्कर में सब कुछ छूट ना जाए हलाकि एकजिट पोल में भारी जीत की संभावना दिखाई गई मगर नतीजे आने सुरू है तो फासला कम दिखा लगा आपका कहीं ये सपना भी तूट ना जाए धीरे धीरे तस्वीर साप होती गई और नतीजों में आम आदमी पार्टी ने बहुमत का आकणा पार कर लिया इसे आम आदमी पार्टी की बड़ी जीत कहें या छोटी जीत मगर भाजपा के लिए बढ़ी हार निसंदे मानी जानी चाहिए जिस तरह से सैकडो सांसद और दर्जनो मंत्रियों कई मुख मंत्रियों के नेत्रित में चुनाव प्रचार किया गया हिंदू मुसल्मान लव जिहाद और रोहिंग या बांगला देश पाकिस्तान का मुद्दा उच्छाला गया लगा राजधानी दिल्ली में सीवर की नाली की पानी की साफ सफाई की और कूडे के पहाड की कोई समस्या ही नहीं है खैर अब उन्हें चुना गया है जो इन समस्याओं के समधान की बात करते हैं काम तो करते हैं मगर बहुत बात करते हैं इसलिए अब मद्दाताओं का अधिकार बनता है कि साफ सुत्री दिल्ली की मांग करें जहां कहीं दिखे कोई भी अवयवस्था अपने पारसत को पकड़े और बोले काम करें सिर्फ और सिर्फ काम करें इस बीच दिख जाए कोई टीवी का रिपोर्टर तो बोले साफ रखे दिल्ली सांपरदाई कच्रा ना करें